हाय दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे fitter theory के 2nd year के सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में, जो हर बार आपके से पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। अगर आप फिटर से हैं या टर्नर से हैं, प्लम्बर से हैं, कारपेंटर से हैं और वेल्डर से हैं, तो इन सभी के लिए दोस्तों महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो हर बार पूछे जाते हैं। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पे बात करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कोरोजन मुख्यतः किससे अधिक संबंधित है? चार ऑप्शन में से कोरोजन जो है सबसे ज़्यादा संबंध किस ऑप्शन से रखता है? ऑप्शन ए है तांबा, बी है एल्युमिनियम, सी है जस्ता और डी है आयरन। तो राइट आंसर जो होगा साथियों वो होगा आपका राइट आंसर आयरन। आयरन जो है दोस्तों कोरोजन से सबसे ज़्यादा संबंध रखता है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों और वीडियो पर आप लास्ट तक बने रहे। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मैट्रे मीटर गियर आपस में कितने कोण पर जो है फिट रहते हैं? जो मीटर गियर होते हैं वो आपस में कितने कोण पर फिट रहते हैं? ऑप्शन है तीस अंश, बी है पैंतालीस अंश, सी है नब्बे अंश और डी है एक सौ बीस अंश। तो राइट आंसर जो होगा साथियों वह होगा आपका ऑप्शन सी नाइन्टी अंश पर। मीटर गियर जो है वो हमेशा नाइन्टी अंश पर फिट रहते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगर आपको किसी भी प्रकार से दिक्कत हो दोस्तों आपके सिलेबस में तो कमेंट बॉक्स में बताएं और आपके सभी सब्जेक्ट के मॉडल पेपर जो है हम उपलब्ध करा दिए तो आप वीडियो में जाकर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, फ्लेंज नट का प्रयोग करते समय क्या ज़रूरत नहीं पड़ती? जी हाँ, जिस जगह हम फ्लेंज नट का प्रयोग करते हैं वहाँ पर हमें किस वस्तु की, किस चीज़ की आवश्यकता नहीं पड़ती। ऑप्शन है बोल्ट की, बी है कुंजी की, सी है पिन की, डी है वाशर की। तो दोस्तों आपको हम पहले बताए थे फ्लेंज नट का प्रयोग करते समय हमें वाशर का प्रयोग नहीं करना पड़ता क्योंकि नट में जो है वाशर फिट रहता है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो दोस्तों आपको जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कारणों में से किस लिए पहाड़ी क्षेत्र में हाइड्रो जनरेटिंग स्टेशन होते हैं? जी हाँ, किस लिए हम हाइड्रो जनरेटिंग स्टेशन जो है पहाड़ी क्षेत्र में बनाते हैं? ऑप्शन ए है बड़ी भूमि की क्षेत्र वहाँ पर मिल जाता है, बी है सुरक्षा है, सी है भूकंप मुक्त क्षेत्र होता है, डी है आवश्यक पानी की प्रचुर मात्रा जो है उपलब्ध होती है। तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन डी दोस्तों, आवश्यक जो है पानी की प्रचुर मात्रा वहाँ पर उपलब्ध होती है, इसीलिए हम हाइड्रो जनरेटिंग पावर पहाड़ी क्षेत्रों में बनाते हैं। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों, कौन सा पावर प्लांट वातावरणीय प्रदूषण समस्या से मुक्त है? जी हाँ, कौन सा पावर प्लांट है जिससे वातावरणीय प्रदूषण मुक्त है? ऑप्शन ए है थर्मल पावर प्लांट, बी है न्यूक्लियर, सी है हाइड्रो पावर प्लांट और डी है जियोथर्मल ऊर्जा पावर प्लांट। तो राइट आंसर होगा दोस्तों option C hydro power plant. Hydro power plant जो है दोस्तों वह वातावरणीय समस्या से मुक्त है और यह क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह में पूछा भी जा चुका है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर छः, बिना लुब्रिकेट किए हुए जर्नल बियरिंग में कौन सी फ्रिक्शन पैदा की होती है? जी हाँ, जब हम लुब्रिकेंट नहीं करते बीयरिंग में तो कौन सी घर्षण जो है पैदा होती है? ऑप्शन है स्लाइडिंग फ्रिक्शन, बी है रो, रोलिंग फ्रिक्शन, सी है फ्लूइड फ्रिक्शन और डी है ड्राई फ्रिक्शन। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ड्राई फ्रिक्शन, क्योंकि वो जहाँ पर हम कूलिंग का प्रयोग नहीं करते लुब्रिकेंट का, वहाँ पर जो घर्षण पैदा होगा वह ड्राई घर्षण पैदा होगा। और अगला क्वेश्चन सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, गुनिया का प्रयोग करते हैं। जी हाँ, गुनिया का प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं? ऑप्शन ए है टूल रूम में, बी है दर्जी या कारपेंटर शॉप में, सी है लैब में, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर जो होगा साथियों वह होगा आपका ऑप्शन बी। तो गुनिया का प्रयोग जिसे हम ट्राई स्क्वायर के नाम से जानते हैं उसका प्रयोग दर्जी और कारपेंटर करते हैं। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर हम आठ पे बात करते हैं। आपको देख के बताना ये जो फिगर दिख रहा है दोस्तों कौन सा फिगर है। ऑप्शन ए है पिन वाइस है, बी है पाइप वाइस है, सी है शीघ्रता से खुलने योग्य वाइस है और डी है टूल मेकर्स है। तो यह वाइस जो है दिख रही है दोस्तों आपका कौन सा है? ऑप्शन ए राइट आंसर होगा पिन वाइस है। जी हाँ, पिन वाइस का प्रयोग जो है हम पतली महीन पदार्थों को या महीन धातुओं को पकड़ने के लिए करते हैं, जैसे सुई हो गया या और किसी पदार्थ को पकड़ने के लिए हम नीडल वाइज का प्रयोग करते हैं। अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है किन धातुओं में चुंबकीय गुण पाया जाता है? इजी क्वेश्चन है दोस्तों, लेकिन महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है लौह में, बी है लौह में, सी है मिश्र धातु में, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर जो होगा लौह धातु। जी हाँ, लौह धातु में जो है चुंबकीय का गुण पाया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, स्वेज ब्लॉक की धातु होती है। जी हाँ, स्वेज ब्लॉक जो है किस धातु की बनी होती है और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ऑप्शन ए है माइल्ड स्टील की, बी है मैलिएबल कास्ट आयरन की, सी है हाई कार्बन स्टील की, डू डी है टूल स्टील की। तो राइट आंसर जो होगा साथियों वह होगा आपका option C high carbon steel की स्वेज ब्लॉक जो है बनी होती है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। आखिरी क्वेश्चन है दोस्तों, सीट मेटल कार्य में किस हथौड़े का प्रयोग किया जाता है? जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सीट मेटल के कार्यों में हम किस हथौड़े का प्रयोग करते हैं दोस्तों? ऑप्शन ए है बालपिन हैमर का, बी है स्लेज हैमर का, सी है क्रॉसपिन हैमर का और डी है मृदु हैमर का। तो राइट आंसर होगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी, मृदु हैमर का प्रयोग करते हैं ताकि जो है सीट पर किसी भी प्रकार का निशान ना बने। तो अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, किसी भी प्रकार का डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।